पाकिस्तान वाली आर्मी कोई ती ती गंदी वेस्त हुई है नो एक दो सीन में आपको दिखा देती हूँ वैसे में नमस्ते आप सबका स्वागत है मेरे न्यू व्लॉग में तो भाई आज तो चीजे बहुत ज्यादा स्पेशल है पहला कि मेरे को ब्लॉग बनाते बनाते एक सबस्क्राइब कर देखने के लिए तो पहले तो मैं तो पहले तो मैं आप सबको थांक्यू बोलना चाहूंगी आप लोगों इतना सपोर्ट करा मैंने बिल्कूल भी नहीं सोचा था कि इतने सारे लोग मुझे देखेंगे आज मेरी वीडियो वीडियो वन के से उपर है और कुछ 2K को भी क्रॉस कर चुकी सो थांक्यू और मेरे को लगता था 200 तक व्यूज जाएंगे और सब्सक्राइबर भी ऐसी होंगे लेकिन अज 500 सब्सक्राइबर कंप्लीट होने वाले हैं क्या पता इस व्लोग के बाद हो जाए इस जल जल सब्सक्राइब करो 480 है अभी तो जल्दी से वान के करा दो फिर मैं आपको मोटिफ भी बताऊंगी मेरा मोटिफ क्या था व्लॉगिंग करने का और मैंने क्यू स्टाट करा कब स्टाट करा किस ले करा सब्सक्राइब थांक्यू सो मच तो गाइस हम पहुच चुके हैं हम शालिमारबाग वाली पीडियर में आप देख लो यही वह जगह जा पर भूतों की फिरफाइल्स की शूटिंग होती है बेस्मेंट में बेस्मेंट में और पता है हुआ कि हमारी जो कार है न वह तो बच्चती रहते में तो उसको लॉक औक सब कर देंगा फिर उसको लाइट बचती रहते हो खराब है मेरेको सब्सक्राइब बहुत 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 एक्साइटेट है हमारे बस ओड़ी खुल जाए फिरम भी जाएंगे उसमें सब्सक्राइब हो रही है अब लोग वेट कर देंगा बस आठ बजे किया थोड़ा सा ताइम और 10-15 मिनेट और फिर जाएगा सब्सक्राइब कर देखने के लिए वाली चूड़े फैन कर रहा है क्योंकि इस ग्रेश से रिलेटेट कांटर से रिलेटेटेट मूवी है तो इसके ही पैनेंगे इसके उपर पिच्चर रहा है हां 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 मैं पंदर अगस्त के प्याद में तो बहुत एक्साइटेट है और बड़े मुश्किलों से सीट में लिए ऑनलाइन हमने बुकिंग करा ली तो मिस्टी गई वर्दा मिलती भी नहीं कि अब अच्छी है अभी इंटर्वाल हुआ है अभी आगे देखिए वागी घर जाके आपको पूरी स्टोरी बता दो कि क्या है क्या प्यानी और जबी क्लाइमेक्स आया था नहीं तो प्रूपा के इंच्छा का मतलब ऐसा ना पूरी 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 चेंज हो गई जैसा ए अब अच्छाना से मुखी चेंज हो गई तो अब घर जलकर आपको कवी कैसी थी कैसी हुई जैक्टर में कोई प्रॉब्लम आदो ही तो अब सब लड़ रहे हैं आपर जैक्टर चालू नहीं हो आप सब लड़ रहे हैं उन्हेंने का था थोड़ी देर लगेगी और इसमें सीन पर जानके लड़ाई होगा जैक्टर में कोई प्रॉब्लम आगई तो अब सब लड़ रहे हैं यहां पर उन्हेंने का था थोड़ी देर लगेगी और इदम में सीन पर जाकर लड़ाई हो गई पर जाने की सोच रहे थे लेकिन फिर जब हमने पेटे में इसका प्रवार अंसाल आस्थ भाई यह क्या है फिर हमने आगई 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 पर रोग दिया पबलिक पागल होगे खामे थामे तो रात को आकर हम सब सो गई थी क्यों बहुत नीदारी थी अब मैं बागी का मूवी के बारे में बताती हूँ पहले बता तो थीएटर में लड़ाई की थी एक्शली हुआ क्या था इंटर्वल के बाद से थोड़े सीन जाने के बाद ना थोड़े दिर बाद उनका मैंनेजर को गहेर लिंदे को बापिस कर और मैंनिजर पैसे बीफ देने को तयारता फिर जैसी मूवी स्टाटें बाद से लगा दिर तो बिलुकु जहां से छोडिती लगा ही से लगई लड़े जारे अब मैं आपको मोवी बारे बताते हो मूवी बहुत डिज अच्छी है पाकिस्तान की बहुत अच्छ से भी है और मुवी में एक्शन और ऐसे एक्षन कह अच्छी से दिखाया गया था एक्शन सीम्स को वैसा इसमें भी है वैसे तो पूरी मुवी अच्छी है बल बीच में थोड़ा सा जा पर वो सनी दियल को मैं बताने नहीं चाहती क्योंकि आपका सस्पेंस कराव हो जाएगा मैं तो यह सजेस्ट करूंगी आप जाके थेटर मे आपके देखने जाना तीवी पर पतानी कब से कब आएगी थेटर में बहुत अच्छा एक्सपिरियंस रहेगा और मुवी में मुवी में स्टोरी महां की दिखाई है जब बांगलादेश बनने वाला होता है पाकिस्तान में अंदोलन चल रहा होता है महां की मूवी तो एकदम से सारी मुवी चेंज जाती है मैं बिल्कुल भी बता देती हूं और एक दो सीन आपको ऐसे दिखाती हूं जो मतलब बहुत ही अच्छ है वह मतलब वह तो अच्छे हैं और भी बहुत अच्छे सीन तो आप थेटर में ही जाकर देखो और पाकिस्तान वाली आर्म मतलब मेरा ननियाल है पाकिस्तानी ये सब जो बहुत अच्छी मूवी है तो एक-दो सीन में आपको दिखा देती हूं वैसे मैंने ज्यादा नहीं दिखा रही है क्योंकि आपको बता कॉपीराइट आजाएगा तो एक-दो सीन में आपको दिखा दीजिए और अब के बार स अच्छी मतलब पहली अच्छी काम इनोंने जो कराए गाने पुराने रखे जो बिल्कुल फेमस गाने तो उनको पुराना ही रहने दिया उनकी लिरिक्स में कोई चेंज ने करा जैसे गाने बहुत अच्छी लग रहे हैं और जो भी जितने भी आक्शन सीमते जादा कर है कि इंडिया में भी जो मतलब की सनीदयोल महा जाकर नहीं तो पाकिस्तानियों को बुरा कहते हैं नहीं किसी और धरम की बेस्ती हुए बल्कि लास्ट में डायलोग आता है जो मेरे को बहुत पसंद आया लास्ट में जब वो विलन से पूछ रहे होते है कि तू कुरान और किसको चूज करेगा तो महाँ पर जो यह वाला डायलोग हुआ है मैं बताऊंगी नहीं आप खुछ जाकर देख लो ना वह बहुत ही अच्छा लगा है मुझे मैंने सोचा नहीं था कि वह ऐसा बोलेंगे मेरे को लगा था कि वह कहेंगे कि यहां कि वह मतलब विलन ने सोच स्टार्ट हो रही होती है जब लड़ाई जगड़े तब आर्मी आफिसर्स लड़ रहे है उन्होंने एक साथ हर्मा आदेव हर्मा आदेव का है वह वाला सीन भी बहुत अच्छा लगा मुझे परस्नली तो मैं तो यही सज़ेस्ट करूंगी जाकर देखो और रही बात omg क अगर आप गदर और omg के बीच में कंफ्यूज तो मैं कह रही हूं गदर टू देखो क्यों तो थोड़ी एक्शन मूवी है तो उसका अलगी मसा आएगा होल पे omg 2 omg 2 भी मैं देखने चाहूंगी और जल्दी उसका भी review आपको दूंगी पंदर अगस्त के व्लोग में उस क्यों कुछ लोग सोचना तीवी पे तो आने वाली है तीवी पे आजएगी तो अभी नहीं आईगे क्योंकि आपको बता है जो मूवी बहुत हीट जाती है वो टीवी पे तीजलती नहीं आती तो थीटर में जाकर देखो बाखी बाए और थैंक्यू मेरे को एक साल पूरा ह क्योंकि यह बहुत बहुत करता है अब जब बड़े हो जाएंगे तब चलेंगे है ना अभी सबको कह दो सब्सक्राइब कर दो चैनल को अब बहुत हैं कि बहुत कर दो चैनल को बोलो अब आए शर्मीले क्या लाइक करो अधाए तुझे नहीं करना तुझे करवाना है यह लाइक कर दो क्या दे लाइक कर दो दो